हेलो दोस्तो आप देख रहा है है स्पोर्ट्स करगेट चैनल और आज की इस वीड़ो अंगलो बात करने वाल है विंसी प्रिमियर लीग के मैच नबर 10 के बारे में जोगे खिला जागा साल्ट पॉंड ब्रेकर्स वर्सस बोटैनिक गार्डन रेंजर्स के बीच में तो जरूसे इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिए दोस्त पहले बात करें बोटैनिकल गार्डन रेंजर्स की तो इस टीम ने अपना पिछना मुकाबला जीता था बैटिंग बढ़िया की थे एक अच्छा टार्गेट कड़ा किया था और फिर उसे बढ़ी ही आसानी से टार्गेट को डिफेंड भी कर दिया था तो वरॉल टीम ने पिछले मुकाबलें पफामेंस अच्छा दिया था काफी डॉमिनेटिंग पफामेंस था पॉइंट्स टेबल में तीसरे नंबर पर है तीन में से दो मुकाबले अभी तक जीत चुके है तो वरॉल अभी टीम की कंडिशन मुझे अच्छी लग रही है पिछले मुकाबलें इन्होंने 100 से उपर का डार्गेट खड़ा किया तहां एच शॉलो और आर्क रंसी ने काफी बढ़िया बैटिंग की थी पिछले मुकाबल में 132 रणों का टार्गेट इन्होंने सामने खड़ा कर गिया था लासोफ्रियर हाइकर्स के जिसे चेस करना आसान होने भी नहीं वाला था और इन्हों स्टार्गोट को डिफेंड कर दिया सुनी लैम्डिस की बैटिंग बहुत बढ़िया थी और सुनी लैम्डिस से जदा इंप्रेश किया कादिर नेड ने जिन्होंने रंट तो कम बना है सुनी लैम्डिस के कमपेलजन में पर उनका स्ट्राइक रेट काफी बढ़िया था जिसके चल दे टीम में कितना बड़ा टोटल खड़ा कर पाई एक भी विकट इनों नहीं गवाया था और इनकी ओपनर्स नहीं दस के दस ओवर खेल दिये अभी बात करें क्रिक डिवल टीम की तो वह आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं साथ मैं आपको कमेंट सेक्शन में जब जो पर मेरा कमेंड मिलेगा जहा करने पर आपको एक्स्ट्रा बोनस भी मिलेगा क्रिक डिवल बीट रिमेलेवन की तरहीं एक प्लैटफॉर्म है बस यहां पर आपको छे लाड़ी को टीम बनानी होती है एक चीज़ जो हमें इस वीपिल में देखने को मिली है वो यह कि हमें जय से मुकाबले हो रहा है हमें सब्सक्राइब कर दीजिए जाए हिंद